हम पाप मोचनी एका दशिकी कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनने से एक था पाप सारे मिट जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये एका दशिकी कथा सुनने से मिटे व्यथा एक बार है अरजुन श्री क्रिशना के पास आए हाथ जोड कर नमन किया और चरणों में शीष जुकाए श्री क्रिशना ने देखा उनको मंद मंद मुसका कर स्वागत किया है खुद अपने सिंहासन से उठकर सिर अरजुन से कहने लगे है भक्तों श्री क्रिशना मुझे बताओ क्या है अरजुन आने का प्रयोजन बोले अरजुन चेत्रम सब देखो लग गया है आने वाली एका दशिका महातम में क्या है आप ही एका दशियों की हम कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनने से एक अथा पाप सारे मिट जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये एका दशिका सुनने से मिट व्यथा ये एका दशिका सुनने से मिट व्यथा आने वाली एका दशिका क्या है क्रिशना नाम व्रत करने से लावों कितने वर्नन करो तमाम समय समय पर आपने क्रिशना हमको राह दिखाई और कथा एका दशियों की भी हमको है सुनाई आने वाली एका दशिकी कथा में सुनना चाहता भला आपसे कोन बड़ा है तीन लोक में ग्याता सुनकर क्रिशना बोले अरजुन सब कुछ करूंब खान तुमको कथा सुना दूंगा मैं सुनो लगा कर ध्यान लगे सुनाने क्रिशना अरजुन सुनते जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनने से ये कथा पाप सारे मिट जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये एका दशी कथा सुनने से मिट व्यथा ये एका दशी कथा सुनने से मिट व्यथा चैत्रमास के क्रिश्न पक्ष में एका दशी जुआ है पाप मूचनी एका दशी है अरजुन बोली जाए श्रीहर विश्नू की इसमें होती है पूजा शुबफल दायक नावरत कोई इस जैसा दूजा श्रत्ध भाव से व्रत की विधी को जो भी निभाते हैं उन भक्तों के सभी पाप ही नस्ट हो जाते हैं पाप मूचनी एका दशी की है प्राचीन कथा पूजा पाठ के बाद जिसको अवश्य जाए सोना वही कथा विस्तार पूरवक तुम्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनने से ये कथा पाप सारे मिट जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये एका दशी कथा सुनने से मिट व्यथा अब मैं तुम्हें सुनाओं और जुन एक प्राचीन कथा यही कथा सुनने आये थे राजामानधाता राजामानधाता ने कथा यही सुननी चाही थी रिशिलो मेशन राजामानधाता को सुनाई थे वही कथा मैं तुम्हें सुनाओं सुनो लगा कर ध्याहान प्राचिन काल में सुन्दर वन था जिसका चत्रतना देखा कभी सुनाना होगा ऐसा लोकित वन वहां सदेव ही रहता जैसे बसंत का मौसम पुश्प खिले रहते हैं जोवन को महकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनने से एक था पाप सारे मिट जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये एका दशी कथा सुनने से मिटे व्यता विहार करने आते थे वहां किंडर और अपसराएं और कभी आ जाती अरजुन वहां गंधर्व कन्याएं मेधावी नामकर शीवन में वहां तप करता था शिव भक्ती में लीन वो शिव का नाम सुमरता था मन्जु घोशा नामक शरा एक बार वहां आई मेधावी रशी को देखा तो सुदबुध अपनी गवाई मन्जु घोशा मेधावी रशी पर माहित हो जाती है ध्यान भंग करने को मधुरवी नाम बजाती है किन्तु रशी मेधावी नापना ध्यान हटाते है पावन कथा सुनाते है सुनने से ये कथा पाप सारे मिट जाते है हम कथा सुनाते है ये एका दशी कथा सुनने से मिट व्यथा ध्यान भंग ना कर पाई जो करके वेणा वादन अपनी मधुरवानी में करने लगी है वो गायन रशी मेधावी भी उस समय वावस्था में थे देखी अपसरा की सुन्दर ता वो भी भटक गए मन्जु घुशा ने जो चाहा था वैसा ही हुआ है मेधावीरशी से हो गई उसकी नजदे किया है मन्जु घुशा ने अपने रूप का ऐसा जाल बिछाया मेधावीरशी ने अपने शिव भक्ती को ही भुलाया रमन अपसरा के संग में करने लग जाते है पावन कथा सुनाते है सुनने से ये कथा पाप सारे मिट जाते है हम कथा सुनाते है ये एका दशी कथा सुनने से मिटे व्यथा मेधावीरशी ने शिव की है जतनी तपश्या के है मन्जु घुशा के प्रेम के कारण सब ही व्यर्थ हुई मन्जु घुशा ने जाने किया जो रिशी से चाही थोड़े दिन और रुक जाओ कहने लग रिशी में धावी त्रमन करे संग दोनों नहीं है समय का पता चला अपने सभी शक्तियों को है रिशी ने दिया भुला मन्जु घुशा ने रिशी में धावी से एक दिन है कहा हमें साथ में रहते कितना समय है बीत गया सत्तावन वर्षों तक साथ वो समय मिताते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनने से ये कथा पाप सारे मिट जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये एका दशी कथा सुनने से मिटे व्यथा वर्ष बेत गए है सत्तावन रशीन सोचा है आत्म गलानी हुई बड़ी ये मैंने क्या किया है शिव भक्ति को भूल गया मेरवन लगा करने फिर बोले मंजु घोसा से ये सब किया है तुमने करके तपश्या को भंग मेरे सर्ग में कैसे जाओ देता हूं मैं शाप तुम्हे के पिशाचनियों नी पाओ रशी शाप से मंजु घोशा ने पिशाचनियों नी पाए इतना जानकर मंजु घोशा भे बड़े पच्छताई रशी में धावे भे अपनी सब शिद्धी भुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनने से ये कथा पाप सारे मिट जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये एका दशी कथा सुनने से मिटे व्यथा ये एका दशी कथा सुनने से मिटे व्यथा मन जुगो शाफिर करने लगी है रिशिवर से विनती माफ करो है रिशिवर मुझसे भूल हुई जो भी हम दोनों ने एक साथ में इतना समय बिताया पिशाच योनी से छुटका रा कैसे जाए पाया भूल को कर दोग्षमा मेरी अर मुझ पे तरस खाओ मुक्ति मिले इस योनी से कोई ऐसा उपाए बताओ फिर शी में धावी ने सोचा दोनों से है भूल हुई करना होगा मुझे उपाए इसके लिए कोई रिशी में धावी एक उपाए उन्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनने से ये कथा पाप सारे मिट जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये एका दशी कथा सुनने से मिटे व्यथा ये एका दशी कथा सुनने से मिटे व्यथा निरशी में धावी ने बत लाया उन्हें को है एक उपाए पाप मोचनी एका दशी है मन जो घोशा जब आए पाप मोचनी एका दशी का व्रत किया जो जाए जाने अंजाने में पाप किये सभी नस्ट हो जाए पाप मोचनी एका दशी फिर भक्तों आई जब है मन जुभोशा ने श्रथा भाव से व्रत किया वो तब है व्रत कि ब्रभाव से फिर से अपसरा वो तो बन गई है बन के अपसरा स्वर्ग को फिर वो लोट ही आई है मन जुभोशा के पाप नस्ट सारे हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनने से ये कथा पाप सारे मिट जाते हैं ये एका दशी कथा सुनने से मिटे व्यथा किन तुरशी में धावी ने भी तो है पाप किया जितना भी किया तप था उसने सारा भंग हुआ पाप मोचनी एका दशी का उसने व्रत किया है सभी जित्तियों को अपनी फिर वापस पा लिया है पाप मोचनी एका दशी का व्रत है ऐसा अरजुन सुनकर के कथा शीक्रिशना को किया उन्होंने नमन प्रकट किया है अरजुनने शीक्रिशना का भार पाप मोचनी एका दशी के व्रत का किया वेचार महातम्य से एका दशी का जान वो जाते है पावन कथा सुनाते है सुनने से ये कथा पाप सारे मिट जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये एका दशी का था सुनने से मिटे व्यथा ये एका दशी का था सुनने से मिटे व्यथा पाप मोचनी एका दशी भकतों जब आती हैं पूजा के पस्चात कथा ये ही सुनी जाती है पाप मोचनी एका दशी का व्रत है बड़ा महान कृपा करते हैं भकतों पर खुद श्री विश्णू भगवान एका दशी के व्रत की जोश्धा से रीत निभाते जाने अन जाने में पाप की सभी नश्ट हो जाते तिरी अब रजवासी ने कथा ये एका दशी की गाई हन से राजर लहन ने सुनी तो पसंद बड़ी है आई फोजी सुरेसस सभी कथाएं ये लिखवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुनने से ये कथा पाप सारे मिट जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये एका दशी कथा सुनने से मिट व्यता ये एका दशी कथा सुनने से मिट व्यता